जो तस्वीर दिखा रहे हैं रायबरेली जब पहुंचे राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, मौसमी सिंह हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ी हुई हैं। मौसमी किसी से बातचीत कर रही हैं, सुनवाते हैं।
शामिल होने के लिए आएंगी। ये वो वक्त है जब अमेठी में लगातार 1999 से प्रियंका गांधी चुनाव प्रचार करते हुए कर, करती रही हैं और यहाँ पे klsharma के लिए प्रचार करने के लिए वो नामांकन दाखिल करने में उनके साथ जो है प्रियंका गांधी निकल पड़ी हैं। बाकी नेता यही फुर्सतगंज एयरपोर्ट पे हैं, जिसमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी शामिल हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब का इंतजार है और उसके बाद एक बजे लगभग रायबरेली में नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी।
चलिए तस्वीर दिखा रहे हैं आपको लगातार। ये एक पावरफुल तस्वीर है, पूरे गांधी परिवार की इसमें मौजूदगी है, शक्ति प्रदर्शन का मौका है, राहुल का नामांकन है। रायबरेली से चूंकि वो प्रत्याशी बनाए गए हैं, मौसमी सिंह हमारे सहयोगी, हम उनका रुख करते हैं ज्यादा जानकारी के साथ। मौसमी, इस वक्त ये जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं इसका कितना इंपैक्ट है दोनों तरफ से, क्योंकि अमेठी अगर छोड़ रहे हैं, रायबरेली पहुंचे हैं तो रायबरेली के लिए ठीक है, वहां की जनता किस तरह से स्वीकार रही है, कांग्रेस के कार्यकर्ता किस तरह से स्वीकार रहे हैं, लेकिन चुनौती अमेठी भी होगी, कहीं ना कहीं अगर चुनौती होगी तभी वो रायबरेली पहुंचे, इस सच्चाई से इनकार नहीं किया जा सकता। तो klsharma को आप किस तरह से देखते हैं?
नहीं, उसलिए नहीं।
मौसमी, आप सुन पा रही हैं हमें? चलिए मौसमी का हम दोबारा रुख करेंगे। देखिए जरा इस तस्वीर पे अब नजर डालिए। दो चार्टर्ड आते हैं, एक चार्टर्ड में प्रियंका गांधी उतरती हैं, रॉबर्ट वाड्रा उतरते हैं, अशोक गहलोत उनके साथ होते हैं, और जब दूसरा चार्टर्ड विमान वहां लैंड करता है उसमें केसी वेणुगोपाल आते हैं, सोनिया गांधी आती हैं, राहुल गांधी आते हैं। उसके बाद से दोनों वहीं पर इंतजार कर रहे होते हैं, फिर एक साथ अब आ रहे हैं। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। अब तमाम सवाल जवाब भी हुए अमेठी में नामांकन के लिए, जब klsharma वहां से प्रत्याशी हैं, सस्पेंस खत्म हुआ और वो नामांकन करने जा रहे हैं, तो प्रियंका गांधी वाड्रा ने साफ तौर पर कहा कि वो भी वहां पर जा रही हैं नामांकन के लिए, रोड शो एक होगा और उसमें वो शामिल होंगे। लेकिन दूसरी तरफ ये कांग्रेसी तमाम जो नेता हैं उनका जमावड़ा है, ये शक्ति प्रदर्शन है। और जानकारी मिल रही है कि कुछ और बड़े लीडर्स आ सकते हैं, जो सहयोगी अलायंस जो हैं उनके गठबंधन के और भी लोग आ सकते हैं। इसमें सूत्र बता रहे थे कि अखिलेश यादव भी हो सकता है कि नामांकन में राहुल गांधी में शामिल हों, मल्लिकार्जुन खड़गे भी जा सकते हैं। और ये जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, देखिए कांग्रेस ने आखिरी मोमेंट पर, आखिरी लम्हे पर यह सस्पेंस खत्म किया। पहले से कयास लगाए जा रहे थे कि अगर कांग्रेस पार्टी इंतजार कर रही है तो कुछ इसमें हो सकता है, और कल भी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि हो सकता है कि रायबरेली से राहुल गांधी को मौका दिया जाए, और ये ऐसा ही हुआ। लेकिन अमेठी से klsharma का नाम सामने आ गया है। अब ये कितनी चुनौती है, क्योंकि स्मृति ईरानी सामने है। अगर राहुल रायबरेली जाते हैं अपनी परंपरागत गढ़ यानी सीट को बचाने के लिए एक सीट, और अमेठी को छोड़ते हैं, तो इसका क्या संकेत है, क्या संदेश इसमें है, बताएंगी मौसमी। जी मौसमी।
जी बिल्कुल, देखिए अभी कृपाल सिंह आपको काफिला दिखाएंगे प्रियंका गांधी का, और संकेत बिल्कुल साफ है कि एक संदेश देने की कोशिश है कि किसी बाहरी व्यक्ति को नहीं दिया है, हमने एक जमीनी नेता को कांग्रेस के तवज्जो दी है, कोई सेलिब्रिटी नहीं है, कोई बड़ा नाम नहीं है, बेहद एक सिंसियर कांग्रेस लॉयलिस्ट है जिसको हमने मौका दिया है और उन्होंने कई चुनाव देखे हैं, सोनिया गांधी के चुनाव से लेके राजीव गांधी के वक्त से KLsharma कांग्रेस से जुड़े रहे हैं, यूथ कांग्रेस के दिनों से लेके और उससे पहले भी लगातार पार्टी के संगठन में निचले स्तर पर काम करते आए। और ऐसे में आप देखिए कि प्रियंका गांधी, हम लोग भी साथ में फुर्सतगंज से निकले हैं, प्रियंका गांधी ये संदेश संदेश देने की कोशिश कर रही हैं कि आ, कोई फ्लूक नहीं है ये, या कोई वॉक वॉक ओवर नहीं है। KLsharma के साथ गांधी परिवार ही नहीं बल्कि कांग्रेस पार्टी के संगठन की ताकत लगेगी। माइक्रो लेवल पे KLsharma मैनेजमेंट के माहिर है, आ, किस तरह से अपने धुर विरोधी को माइक्रो लेवल पे मैनेज करना है, आ, उस उसमें के KLsharma ने अच्छे बड़े कठिन चुनाव जो है आ, वो उसमें उन्होंने सारी अरिथमेटिक गणित जो है बिठाई है। और प्रियंका गांधी को उन्होंने दो दिन पहले, आप यकीन नहीं करेंगे कि दो दिन पहले उन्होंने पूरी ब्रीफिंग दी थी दिल्ली में कि क्यों अमेठी और क्यों रायबरेली आप जीत रही हैं और क्यों आपको और राहुल गांधी को लड़ना चाहिए। उन्होंने बताया कि किस तरह से सारे समीकरण आपके पक्ष में है, किस तरह से एंटी इनकम्बेंसी है। और शायद KLsharma को भी इस बात का बिल्कुल इल्म नहीं था कि उल्टा ये सारी गणित उन पर आके रुक जाएगी और उनको इस गणित का इस्तेमाल खुद अपने चुनाव को जीतने के लिए करना पड़ेगा।
इधर खाने मौसमी जानकारी मिल रही है कि जिस तरह से कांग्रेसी कार्यकर्ता रायबरेली के वो उत्साहित हैं, वो उमंग तरंग हर्ष की लहर वो अमेठी की जनता में और अमेठी के कांग्रेसी कार्यकर्ता में देखने को नहीं मिल रहा है। वो चाहते थे कि कांग्रेस परिवार का कोई सदस्य या, या तो राहुल गांधी या तो प्रियंका गांधी यहां से बतौर प्रत्याशी उतरे, लेकिन रायबरेली तो पहुंच गए राहुल गांधी, लेकिन अमेठी से KLsharma, तो इसका इस चुनौती को आप किस तरह से देखती हैं? सामने smriti irani है।
देखिए, ये आसान नहीं होगा क्योंकि एक तो कांग्रेस कार्यकर्ताओं का मोरल हाई रखना ये बहुत कठिन का, काम होगा। तमाम तरीके के आरोप लगते रहे कि राहुल गांधी अगर हार गए थे चुनाव तो पांच साल तक वो अमेठी नहीं आए, कुल मिला के तीन चार बारी ही वो आए। लगातार यहाँ पे संशय और सवाल खड़े रहे कि क्या राहुल गांधी ने अमेठी के अमेठी को छोड़ दिया है और वहीं वो वायनाड लगातार जाते रहे। तो जबकि विपरीत इसके 2014 में जब smriti irani हारी थी तो लगातार वो खूंटा गाड़ के अमेठी में उन्होंने सियासत करी और उसके बाद तो 2019 के बाद 2024 से पहले ही उन्होंने घर भी ले लिया, यहाँ पे की वोटर भी बन गई। तो जो संकेतात्मक सियासत है उसमें स्मृति ईरानी बिल्कुल परिपक्व और माहिर हैं। एक परिपक्व नेता का उन्होंने परिचय दिया। यहाँ की अवधि भी बोलने लगी हैं। कहते हैं कि जो ना होत अमेठी में ऊसर तो राजा होत देव का दूसर।
हम्म।
तो एक तरीके जो ये कहावतें हैं अवधि में हैं, उस तरह की भाषा का इस्तेमाल स्मृति ईरानी ने अपनी कैंपेन्स में किया। तो इसीलिए ये बिल्कुल लड़ाई आसान कांग्रेस के लिए नहीं होने वाली। और आपको बता दूं कि ये प्रतिष्ठा की लड़ाई कांग्रेस के लिए होगी। मुझे लगता है कि कांग्रेस को अब दुगनी तिगनी कोशिश करनी पड़ेगी।
जी मौसमी, ठीक है,
प्रियंका गांधी ने हमें कहा कि उनको पूरी मैनेजमेंट करनी है, बाकी ओवरसी भी सब किसी को करना है, पर मुझे लगता है कि KLsharma को लड़ा के उनको दुगनी मेहनत अमेठी में ही करनी पड़ेगी।
बिल्कुल मौसमी, नजर बनाकर रखिएगा। दोबारा आपका रुख करते हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा जब रायबरेली पहुंची तो उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
हाँ, क्योंकि किसी को संचालन भी तो करना है। हम
KLsharma की अच्छी चॉइस है।
हाँ, बहुत अच्छी चॉइस है। बहुत समय से के- शर्मा जी संभाल रहे हैं अमेठी को। निन्यानवे से जब पहले चुनाव का संचालन हमने किया था तो हम दोनों ने साथ में किया था। अमेठी का हर गांव के, के हर गांव को जानते हैं, हर गली को जानते हैं, बहुत अच्छा रहेगा।